हाँ जी स्टूडेंट्स, तो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं कि what are the Newton's laws of motion. This is a very basic topic of mechanics. देखिए, जो हम mechanics अभी तक स्टडी कर रहे हैं, जो आपने प्लस वन क्लास में भी स्टडी करी है और बीएससी फर्स्ट ईयर में अभी तक जो आप स्टडी कर रहे हो, उस mechanics को बोला जाता है क्लासिकल mechanics. अभी जो हम पढ़ रहे हैं that is classical mechanics. Classical mechanics में सबसे पहला जो काम किया था, सबसे पहले जो लॉज आए थे, उससे पहले एक्चुअली गलीलियो के भी कुछ लॉज थे but they were not exact. तो उसके बाद न्यूटन ने जो लॉज दिए थे सबसे पहले वही थे। तो न्यूटन्स लॉ जो हैं they are basic laws of classical mechanics, ठीक है। अब क्लासिकल mechanics जो होती है वो डील करती है बच्चों जब हमारे ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं काफ़ी बड़े होते हैं। फॉर एग्जांपल कार है, एक बॉल है, बॉल इज मूविंग, प्रोजेक्टाइल हमने पढ़ा, projectile is moving like this. और उसके अलावा आप किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाते हो, उसका कुछ मास एम है और उसमें एक्सेलरेशन ए प्रोड्यूस हो रहा है, तो उस ए को आप निकाल सकते हो एफ बाई एम करके। और अगर फोर्स लिखना चाहते हो तो मास टाइम्स एक्सेलरेशन। ये बेसिक इक्वेशंस हैं, ठीक है। और also you have studied that force is equal to rate of change of linear momentum, this is second law, Newton second law of motion. ये जितने भी लॉज हैं हमने momentum इसमें डिफाइन किया। Momentum is not a law but it is a physical quantity, mass into velocity. ये सब चीज़ें जो हैं हम अप्लाई करते हैं Newton's laws of motion for the very large size object, number one. तो they are applicable for very large size objects. Large size objects होते हैं which are also called macroscopic, मतलब जो आप अच्छे से अपनी आई से, ह्यूमन आई से आप उसको देख सकते हो, मतलब आपको प्रॉपरली विजिबल होते हैं। वो जो बड़े बड़े ऑब्जेक्ट्स हैं, बॉल है, आ, कोई छोटा सा पार्टिकल भी आप ले सकते हो, ठीक है। आ, ये सब चीज़ें जो हैं ये Newton's laws of motion को फॉलो करती है अगर वो मोशन में है तो। इसके साथ साथ एक और कंडीशन है, जब हम Newton's laws of motion को अप्लाई करते हैं directly when you write F is equal to M A, तो वहां पर एक और कंडीशन है। वो दूसरी कंडीशन है क्लासिकल mechanics में कि जो स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट है, velocity of object is very less, is very less as compare to speed of light, as compare to speed of light, ठीक है जी। तो लॉज ऑफ मोशन में जब हम Newton's laws of motion apply करते हैं किसी ऑब्जेक्ट पर, तो ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, तभी आप ये वाली इक्वेशंस लगा के उस ऑब्जेक्ट का फ्यूचर, उसका मोशन प्रेडिक्ट कर सकते हो। देखिए, मोशन को स्टडी करने का क्या मतलब है, mechanics हम पढ़ रहे हैं ना, तो mechanics का मतलब होता है study of motion. Mechanics is actually study of motion of an object. Now what do you mean by study of motion?
Study of motion का मतलब है कि actually we are going to predict the future of object. जैसे कि मान लो अगर आपको पता है कि एक कार जो है वो जीरो इनिशियल वेलोसिटी से स्टार्ट हुई है और उसका जो एक्सेलरेशन है that is 10 metre पर सेकेंड स्क्वायर, तो आप बता सकते हो कि आफ्टर 10 सेकेंड्स ये कार कहाँ पर पहुंचेगी, उसका फ्यूचर बता दिया आपने बिना उसको चलाए। अगर आपको पैरामीटर्स पता है, इनिशियल कंडीशंस पता है, तो आप उसका फ्यूचर प्रेडिक्ट कर रहे हो। आप बता सकते हो कि 10 सेकेंड्स बाद इसकी स्पीड कितनी होगी, 10 सेकेंड्स के बाद अगर इसकी स्पीड मान लो v है तो उसको रोकने के लिए कितनी फोर्स लगानी पड़ेगी। ये सब चीज़ें आप पहले से प्रेडिक्ट कर सकते हो when you use Newton's laws of motion. तो mechanics में हम स्टडी ऑफ मोशन करते हैं, बट ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जब आप Newtons laws of motion की बात करते हो या क्लासिकल mechanics की बात करते हो, then objects are very high, very heavy, very large size objects and also the speed of object is very very low as compare to speed of light. अब इसके बाद सेकंड हमारे पास जो मोशन की स्टडी होती है, दो और हमारे पास रिजीम है। एक हो जाता है क्वांटम mechanics. क्वांटम mechanics आप बीएससी के सेमेस्टर 3 में या सेमेस्टर 4 में पढ़ोगे, ठीक है। सेकेंड ईयर में क्वांटम mechanics पढ़ाई जाती है। और थोड़ा सा आपने केमिस्ट्री में ये चीज़ें सुनी है, जिसमें आपने श्रोडिंजर वेव इक्वेशन पढ़ी हुई है, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पढ़ा हुआ है। Quantum mechanics is actually the field of study of motion. और इसमें हम किस चीज़ का मोशन स्टडी करते हैं? माइक्रोस्कोपिक ऑब्जेक्ट्स का, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स। वो जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स हैं they are very small. For example आप इलेक्ट्रॉन्स का मोशन स्टडी करते हो, प्रोटॉन्स का मोशन स्टडी करते हो, ठीक है, न्यूट्रॉन्स का मोशन स्टडी करते हो, फोटॉन्स हैं आपके पास, लाइट के पार्टिकल्स, ठीक है। तो ये सारा कुछ क्वांटम mechanics में चला जाता है। ये हम बीएससी सेकेंड ईयर में पढ़ते हैं और आप उसको बहुत इंजॉय करोगे जब आप बीएससी सेकेंड ईयर में क्वांटम mechanics पढ़ोगे। बेसिकली वहाँ पर जो बेसिक कॉन्सेप्ट आता है वो ये आता है, जैसे कि आपने प्लस टू में थोड़ा सा पढ़ा हुआ है कि हर किसी मटेरियल पार्टिकल के साथ, जैसे कि एक इलेक्ट्रॉन है, हर किसी मटेरियल पार्टिकल के साथ उसकी एक डी ब्रोगली वेवलेंथ एसोसिएटेड है। मतलब एक पार्टिकल वेव की तरह भी बिहेव करता है और एक वेव जैसे लाइट है वो पार्टिकल्स की तरह भी बिहेव करती है, जैसे कि फोटॉन्स, जैसे कि फोटॉन्स की तरह बिहेव करती है, है ना। तो कंडीशंस डिफरेंट होने के कारण एक वेव पार्टिकल की तरह बिहेव कर सकती है, पार्टिकल वेव की तरह बिहेव कर सकता है। उसको बोलते हैं ड्यूल नेचर। आपने पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है, dual nature of matter. Matter मतलब ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन हो गए, एंड रेडिएशन, ये आपने डिटेल में पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो उसमें आप यही सीखते हो कि एक इलेक्ट्रॉन के साथ डी ब्रोगली वेवलेंथ होती है, जिसको आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो एच बाई एम वी, है ना। और इसके अलावा अगर, अगर आप एक फोटॉन की बात करते हो तो फोटॉन जो है वो लाइट एक्चुअली वेव से आया है, वेव की कुछ फ्रिक्वेंसी है, वहां से आप फोटॉन की energy is equal to H nu लिख लेते हो। तो ये सब बेसिक फंडामेंटल रिलेशन आपने पढ़ी हुई है। तो जब आप क्वांटम mechanics के रिजीम में होते हो तब पार्टिकल्स बहुत स्मॉल होते हैं, लेकिन अभी उनकी जो स्पीड है that is very less as compare to speed of light, ज़्यादा नहीं है, इसको हम सिंपल क्वांटम mechanics बोलते हैं। एक इसके बाद रिलेटिविस्टिक क्वांटम mechanics भी होती है। रिलेटिविस्टिक क्वांटम mechanics में speed of light is comparable to speed of light, particle की speed of particle is comparable to speed of light जब आप रिलेटिविस्टिक क्वांटम mechanics, वो एमएससी क्लास में पढ़ाई जाती है, ठीक है। अभी हम बीएससी में वापस आ जाते हैं। तो बीएससी सेकेंड ईयर में आप क्वांटम mechanics पढ़ोगे, जिसमें आप इन छोटे-छोटे पार्टिकल्स का मोशन स्टडी करोगे। हम एक इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगा देंगे और देखेंगे कि ये इलेक्ट्रॉन कैसे मूव करता है, क्या इसकी एनर्जी के डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स होंगी, एनर्जी लेवल्स बन जाते हैं। एक बहुत फेमस इक्वेशन है श्रोडिंजर वेव इक्वेशन। वो श्रोडिंजर वेव इक्वेशन इस पार्टिकल के वेव फंक्शन की इक्वेशन है। वेव फंक्शन क्या होता है कि अगर आप पार्टिकल को एक वेव मानते हो ना, तो ये जो वेरिएशंस हो रही हैं उसके एम्पलीट्यूड में, इलेक्ट्रॉन एक्चुअली एक जगह पे नहीं होता, इसमें इलेक्ट्रॉन काफी जगह हो सकता है एट ए सिंगल टाइम, ठीक है। मतलब बेसिकली क्वांटम mechanics में जो कैलकुलेशंस करते हैं ना, that is based upon the probability कि यहाँ भी पार्टिकल हो सकता है, यहाँ पर भी हो सकता है, there is probability of having the particle here. तो इन चीजों में बातें करते हैं हम। तो उस केस में फिर श्रोडिंजर वेव इक्वेशन जो है वो बेसिक फंडामेंटल लॉ है। लेकिन क्वांटम mechanics अभी हम नहीं पढ़ने वाले। लेकिन अगले सेमेस्टर में एक हम और बड़ी इंटरेस्टिंग थियोरी पढ़ने वाले हैं mechanics की, उसको बोलते हैं स्पेशल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी। ये नेक्स्ट सेमेस्टर में पढ़ेंगे, स्पेशल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी। इसका कोर्स मैं करवाऊंगा आपको। तो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में क्या पढ़ना होता है हमें, उसमें हम ऑब्जेक्ट्स तो कोई भी ले सकते हैं, स्पेसशिप ले सकते हैं, कोई सैटेलाइट ले सकते हैं, कोई बड़ा ऑब्जेक्ट कुछ भी ले सकते हैं, कार, स्कूटर, एनीथिंग। बट उसमें जो पार्टिकल या बॉडी की जो स्पीड होगी ना, that will be comparable to speed of light. मतलब वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट जो मूव कर रहा है that will be comparable to three into ten to the power eight metre per second. जब आप किसी ऑब्जेक्ट को इतनी हाई स्पीड पर मूव करवाते हो ना, तो physics के सारे लॉज चेंज हो जाते हैं। अभी तक आपने पढ़ा है कि पार्टिकल का मास नहीं चेंज होता, जैसे आपने Newton second law of motion में पढ़ा है। मैं लॉज ऑफ मोशन की स्टेटमेंट भी दूंगा अभी आपको, लेकिन पहले एक थोड़ा सा इंटरेस्ट बना दें आपका। देखो, आपने ये चीज पढ़ी हुई है प्लस वन क्लास में कि force is equal to rate of change of linear momentum of particle, ये आपने पढ़ा हुआ है। लीनियर momentum का फॉर्मूला होता है mass into velocity. It is actually the motion contained in the body. अगर एक ट्रक है, उसका मास है, मान लेते हैं थाउजेंड किलोग्राम उसका मास है, और वो थर्टी किलोमीटर पर आवर से चल रहा है, ठीक है, ये उसकी स्पीड है, थर्टी किलोमीटर पर आवर कोई ज़्यादा स्पीड नहीं होती। अगर ये ट्रक किसी दीवार पे जाके टकरा जाए तो वो दीवार को तोड़ देगा। ये उसका momentum था जिसके कारण उसने दीवार को तोड़ दिया। स्पीड कोई इतनी ज़्यादा नहीं है, बट उसका मास ज़्यादा है, इस वजह से यहाँ पर जो आगे उसके सामने अगर कोई दीवार लगा दोगे तोड़ देगा उसको, है ना। तो momentum is actually the amount of motion, हम ऐसे बोल देते हैं अमाउंट ऑफ मोशन जस्ट समझने के लिए, इन ए बॉडी।
अदरवाइज momentum कैसे मेजर किया जाता है, जितना ये इंपैक्ट डालेगा वहां पे उस दीवार पे जाके ट्रक, उतना उसका momentum होगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर जब हम momentum को यूज करते थे मास टाइम वेलोसिटी और यहाँ पुट करते थे तो हम ऐसे लिखते थे d by d t is equal to m v vector. और फिर आप सेकेंड लॉ में क्या करते थे, न्यूटन ने किया ये, m को बाहर निकाल दिया, क्योंकि तब तक न्यूटन को यही पता था कि मास नहीं चेंज होता बॉडी का। कुछ सिचुएशन में हो सकता है, वो मैं बताता हूँ कौन सी सिचुएशन में हो सकता है, चाहे कम स्पीड पर भी बॉडी मूव कर रही है तब भी मास चेंज हो सकता है। बट अगर एक सिंपल बॉडी मूव कर रही है, उसमें से कोई पार्टिकल बाहर नहीं गिर रहे, कोई पार्टिकल उसके अंदर नहीं आप डाल रहे, तो उसका मास जो है that will be constant. ये हमने पढ़ा हुआ है और न्यूटन को भी यही पता था कि मास constant है, तो मास बाहर आ गया, तो dv by dt is acceleration, तो मास टाइम एक्सेलरेशन। तो in Newton mechanics, Newtonian mechanics, mass is a constant quantity, but when we will study the special theory of relativity, then you will see कि mass is no longer a constant. Mass constant नहीं है। अगर स्पीड हाई है किसी ऑब्जेक्ट की, मान लो यही कार हमने two into ten to the power eight metre per second पर मूव करवा दी, क्योंकि कितनी हाई स्पीड है, ये बिल्कुल स्पीड ऑफ लाइट के कंपेरेबल है, बहुत हाई स्पीड है, तो उस केस में इस बॉडी का जो मास है वो constant नहीं होगा, that will start increasing. ये प्रॉपर लॉज कैसे आए, इनकी डेरिवेशन क्या है, ये सब चीज़ें हम relativist, special theory of relativity के कोर्स में डिटेल में पढ़ेंगे इन द नेक्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, बहुत डिटेल में पढ़ेंगे ये सब चीज़ें। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर हमारे सामने आएंगी, लेकिन वो स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी सिर्फ उस केस में लगेगी जब ऑब्जेक्ट की स्पीड बहुत ज़्यादा हाई होती है as compare to the speed of light, ठीक है, मतलब उसके बराबर होती है, कंपेयर बराबर तो हो नहीं सकती, उससे थोड़ी कम ही रहेगी, बट काफ़ी हाई होती है, तो रिलेटिविस्टिक लॉज आ जाएंगे, ठीक है। Now coming back to the Newton's laws of motion, we have three basic laws, और कैसे हम उनको अप्लाई करते हैं, कैसे हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं with the help of Newton's laws, ये अभी हम देखेंगे, ठीक है। ध्यान से समझना मेरी बात, ध्यान से सुनो। देखिए जो Newton's laws of motion है, we have three fundamental laws. पहला लॉ होता है लॉ ऑफ इनर्शिया। हाँ जी, फर्स्ट लॉ होता है law of inertia. Law of inertia बोलता है कि अगर कोई बॉडी रेस्ट पर है तो वो रेस्ट पर ही रहेगी जब तक आप उस पर कोई फोर्स नहीं लगाते। अगर कोई बॉडी constant वेलोसिटी से मूव कर रही है, constant वेलोसिटी से मतलब इसकी डायरेक्शन भी नहीं चेंज हो रही और इसका मैग्नीट्यूड भी नहीं चेंज हो रहा स्पीड का, वेलोसिटी का, तो उस केस में ये ऐसे ही चलती रहेगी जब तक आप इसके ऊपर कोई फोर्स नहीं लगाओगे। और थर्ड है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट एक स्ट्रेट लाइन मोशन में जा रहा है तो उसकी डायरेक्शन नहीं आप चेंज कर सकते जब तक आप उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाओगे। ये क्यों होता है? ये उस ऑब्जेक्ट की एक प्रॉपर्टी होती है which is called inertia. Inertia is inherent property of that object. Inherent का मतलब है जो बाय नेचर है, कि अगर कोई बॉडी रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगी जब तक आप उसको हिलाओगे नहीं, ठीक है। तो that is called inertia. तो इनर्शिया के तीन टाइप्स हो जाती है यहाँ पे। एक हो जाता है inertia of rest, जो कि है कि अगर एक बुक इस टेबल पे पड़ी हुई है तो अगर आप इस बुक पे कोई फोर्स नहीं लगाओगे तो ये रेस्ट पे ही रहेगी। फॉर एग्जांपल आपने क्लॉथ ले लिया, उस क्लॉथ को हमने इस बुक के नीचे रखा और आपने इसको ऐसे पुल किया क्लॉथ को तेजी से, ठीक है, ऐसे खींच लिया, तो आप तो क्लॉथ पे फोर्स लगा रहे हो, बुक पे नहीं लगा रहे, तो बुक वहीं पे रहेगी, वो नीचे आ जाएगी, क्लॉथ बाहर आ जाएगा, ठीक है। This is called inertia of rest. तो ये एक लॉ है, ये उसने ऑब्जर्व किया न्यूटन ने और उसकी एक स्टेटमेंट दे दी है। तो सिंपल सी बात, लेकिन उस टाइम पर सेवनटीन सेंचुरी में लोगों ने इसको इस तरह से फॉर्मुलेट नहीं किया, उसने फॉर्मुलेट करके उसकी एक स्टेटमेंट दे दी। सेकंड है इनर्शिया ऑफ मोशन। ये इसके तीन टाइप्स हैं, लॉ एक ही चल रहा है लेकिन तीन टाइप्स हैं। इनर्शिया ऑफ मोशन ये है कि अगर एक मोटरसाइकिल चल रही है with some constant velocity v, तो जब तक आप इस पर कोई फोर्स नहीं लगाओगे ये चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी, चलती रहेगी। लेकिन डे टू डे लाइफ में ऐसा नहीं होता। डे टू डे लाइफ में मान लो आप एक्टिवा स्टार्ट करते हो, एक्टिवा स्टार्ट करने के बाद आप एक कांस्टेंट स्पीड पर पहुंच गए और फिर आपने एक्टिवा को बंद कर दिया और आप उसके ऊपर बैठे हुए हो, तो उस केस में तो एक्टिवा रुक जाती है, बट इनर्शिया ऑफ मोशन बोलता है कि नहीं, वो चलती रहेगी। वहां एक्टिवा इसलिए रुक जाती है, उस केस में एक्टिवा इसलिए स्टॉप हो जाती है क्योंकि वहां पर एक ऑपोजिंग फोर्स लग रही है which is due to air friction. Air की ऑपोजिशन फोर्स भी है और ये जो टायर्स हैं यहाँ पर भी फ्रिक्शन फोर्स लग रही है। अगले टायर पे पीछे की तरफ लगती है, पिछले टायर पे आगे की तरफ लगती है, तो यहाँ पर फ्रिक्शन फोर्स भी लग रही है, ठीक है। तो ये जो दोनों फोर्सेस है ना, ये दोनों फोर्सेस इस बाइक के मोशन को धीरे धीरे रिटार्ड करती हैं, मतलब एक्सटर्नल फोर्स लगी रही है ना, तभी तो वो रुकती है बॉडी। बट अगर कोई भी ऑपोजिंग फोर्स ना हो, जैसे मान लो आप स्पेस में हो, वैक्यूम है, एयर भी नहीं है वहां पे और कोई फ्रिक्शन फोर्स भी नहीं है, कोई कॉन्टैक्ट फोर्स भी नहीं है, उस जगह पर आप एक बार स्टार्ट हो जाओ कांस्टेंट स्पीड से स्पेस में, तो आप चलते ही रहोगे। एक मूवी आई थी पीछे पीछे थोड़ी देर पहले, उसका नाम था ग्रेविटी। तो ग्रेविटी मूवी में, हॉलीवुड मूवी है, उसमें एक्चुअली उसकी जो मेन करेक्टर है उसकी स्पेसशिप ही होती है, वो वहाँ पे आ, कुछ एक्सीडेंट हो जाता है और वो फिर स्पेस में घूमने लग जाती है। तो बड़ी मुश्किल से फिर वो स्पेस से अर्थ पर कैसे पहुंचती है, वो उसके ऊपर बेस्ड मूवी है, बहुत इंटरेस्टिंग मूवी है, ठीक है। तो वहां पे फिर स्पेस में क्या होता है, अगर आप मान लो एक एस्ट्रोनॉट है, वो एस्ट्रोनॉट स्पेस में ऐसे उड़ी जा रहा है, उड़ी जा रहा है, उड़ी जा रहा है, है ना, उसने मान लो डायरेक्शन चेंज करके अपनी स्पेसशिप तक आना है, तो उसके ना पास एक गैस का छोटा सा सिलेंडर लगाया होता है, उसमें गैस होती है और उसका वॉल खोलते ही गैस ऐसे पीछे की तरफ निकलती है और Newton third law of motion वहां पे हेल्प करता है। F one two is equal to minus of F two one. Every action has equal and opposite reaction. Action हम लगा रहे हैं, ठीक है, और ऑपोजिट डायरेक्शन में फिर वो उसके ऊपर फोर्स लगती है उस बंदे के ऊपर और वो पहुंच जाता है, उसकी डायरेक्शन वहां से चेंज होती है। और यहाँ पर एक और चीज ध्यान देने वाली है, एक्चुअली वहां पे एयर नहीं है, तो वो फोर्स किस पे लगा रहे हैं, वैक्यूम पे तो फोर्स लगा नहीं सकते, तो दो सिलेंडर होते हैं उसमें, एक नहीं होता, दोनों सिलेंडर एक दूसरे ऑपोजिट डायरेक्शंस में उस वो उसमें से एयर निकलती है या जो भी गैस उसके अंदर है वो निकलती है और वहाँ पे टॉर्क जनरेट होता है। उस टॉर्क की वजह से वो डायरेक्शन अपनी डायरेक्शन को कंट्रोल करते हैं एस्ट्रोनॉट्स। तो ये थर्ड लॉ ऑफ मोशन भी पढ़ेंगे अभी। और थर्ड है हमारे पास इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, वो मैंने आपको बता दिया। इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन वही है कि अगर एक ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन मोशन में जा रहा है तो स्ट्रेट लाइन में ही चलेगा जब तक आप उसके ऊपर फोर्स नहीं लगाओगे। अब डायरेक्शन कैसे चेंज होती है, मान लो ये इधर जा रही है कार, तो आपको परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लगानी पड़ेगी, परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी, या इंक्लाइंड लगानी पड़ेगी। आप इधर फोर्स लगाओगे, इसका जो कंपोनेंट इस डायरेक्शन में आएगा परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी, वो इसकी डायरेक्शन को चेंज करता है। तो वो जो फोर्स होती है ना हमेशा सेंटर की तरफ होती है, जैसे आपने सर्कुलर मोशन में पढ़ा होगा कि there is always some force which is called centripetal force M V square by R. तो this is also from Newton's Newton's laws of motion. M V square by R is called centripetal force. और फोर्स के अलग अलग टाइप्स है हमारे पास, तो ये भी एक फोर्स है। तो this is law of inertia. Second law भी फटाफट स्टेट कर देते हैं, बता देते हैं आपको, वो मैंने अभी आपको पढ़ा दिया वैसे। हाँ जी, सेकेंड लॉ है the force acting on an object is directly proportional to rate of change of linear momentum of object. Okay, इसका मतलब है कि F is always directly proportional to dp by dt। यहाँ पे proportionality constant वन होता है ऐसे यूनिट्स में और हमेशा ही वन होता है। तो this is F is equal to dp by dt। यहाँ से हम P को, जैसे मैंने अभी किया ही था, दोबारा कर देता हूँ, mv पुट कर देते हैं। मास को अगर constant मान लें तो मास बाहर आ जाएगा, तो बन जाएगी फॉर्म m इंटू ए। और अगर मास constant नहीं है तो फॉर्म कैसी होगी वो भी लिख देते हैं यहाँ पे, if m is not constant. क्या एग्जांपल है m constant ना हो, जैसे मान लो एक बैलून है, उस बैलून को आपने खोल दिया, उसमें से हवा बाहर निकल रही है तो उसका मास कम हो रहा है और वो ऊपर की डायरेक्शन में से उड़ता चला जाता है ना, तो उसमें मास constant नहीं है। मान लो एक ट्रक है, उस ट्रक के ऊपर ऐसे रेत भरी हुई है बहुत ज़्यादा, ये किसी वेलोसिटी से चल रहा है लेकिन रेत का पीछे से वो खुल गया डाला और रेत नीचे गिरनी शुरू हो गई, ये गिरती चली जा रही है, ये चलता जा रहा है, ठीक है, तो उस केस में भी मास constant नहीं होगा। यहाँ स्पीड तो कम है, रिलेटिविटी में नहीं जाएंगे, लेकिन मास वेरी कर रहा है, तो उस केस में ये ऐसे बन जाती है equation, F is equal to, यहाँ m दोनों को डिफ्रेंशिएट करेंगे, first function derivative of second plus second function derivative of first. ठीक है, तो ये बन गया m times a, m a का फैक्टर तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन उसमें अब एक और फैक्टर ऐड हो जाएगा जो नेट फोर्स देगा आपको, वो होगा जो उसकी वेलोसिटी है उस टाइम पे into rate of change of mass. This d m by d t is called rate of change of mass. ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ d m by d t is, पता ही है आपको rate of change of mass होता है ये, किसी भी चीज़ को with respect to time differentiate कर दो, ठीक है, तो ये होता है। तो इसके यूनिट्स भी आप, आपको पहचान दे देंगे कि ये D M by D T, इसके यूनिट होते हैं किलोग्राम पर सेकंड। अगर किसी न्यूमेरिकल में किलोग्राम पर सेकंड में कोई चीज़ दी हुई है तो वो मतलब D M by D T है। चलिए, तो ये तीन लॉज मैंने स्टेट कर दिए। ओके, अगर किसी बॉडी का मास constant है then the force acting on the body is equal to mass times acceleration. ठीक है, अब यहाँ से हम कह सकते हैं कि अगर बॉडी पे कोई नेट फोर्स ही नहीं लग रही, ठीक है, अगर किसी बॉडी पे नेट फोर्स, ये नेट फोर्स होती है, ठीक है, ऑपोजिट वाली भी देखनी है और सेम डायरेक्शन वाली भी देखनी है, उन सब का वेक्टर सम, अगर ये फोर्स ही ज़ीरो है किसी बॉडी पे तो उसका मतलब है the body will move with constant velocity, क्योंकि उस केस में फिर एक्सेलरेशन ज़ीरो हो जाएगा। एक्सेलरेशन ज़ीरो होने का मतलब है कि जो बॉडी की वेलोसिटी है that will be constant. अब वेलोसिटी में दो चीज़ें आ जाती हैं, मैग्नीट्यूड मतलब उसकी स्पीड भी चेंज नहीं होगी बॉडी की, मतलब ना तो वो स्लो डाउन होगी, ना वो फास्ट स्पीड अप होगी, ना स्लो डाउन होगी, कुछ नहीं होगा। और दूसरा डायरेक्शन भी आ जाएगी क्योंकि ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो डायरेक्शन ऑफ मोशन भी सेम रहेगी, वो भी चेंज नहीं होगी। <clears throat> तो this is very important fact. अब इसके लिए एक एग्जांपल आप भी समझ सकते हैं। अगर आप एक चेयर को या एक ब्लॉक को किसी रफ सरफेस पे फोर्स लगा के मूव करवा रहे हो, आपने तो फोर्स लगाई है यहाँ पे और आप इसको मूव करवा रहे हो, ऐसे आप पुल कर रहे हो और ये ऐसे मूव कर रहा है लाइक this, लेकिन while moving its velocity is constant. Let us suppose इसकी वेलोसिटी जो है that is 0.3 metre पर सेकेंड। धीरे धीरे आप इसको मूव करवा के लेके जा रहे हो, हैवी ब्लॉक है, constant स्पीड से ये मूव कर रहा है, तो इसका मतलब है कि जो ऑपोजिट फोर्स लग रही है इस सरफेस पे, जो ब्लॉक का नीचे वाला सरफेस है और टेबल का ऊपर वाला सरफेस है, उसमें फ्रिक्शन फोर्स होगी, तो वो जो ऑपोजिट फोर्स है that is called kinetic friction, वो काइनेटिक फ्रिक्शन इस केस में अप्लाइड फोर्स के बिल्कुल बराबर है। तो applied force F vector is minus of F K vector, equal and opposite, ठीक है, ऐसा है। और ये दोनों ही फोर्सेस ब्लॉक के ऊपर लग रही हैं, ये ध्यान देना है कि ये दोनों फोर्सेस अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स पे नहीं लग रही, ये एक ही चीज पे लग रही है। एफ और F K vector both are acting on a single object.
तो उस केस में ऑब्जेक्ट की स्पीड constant होगी और नेट फोर्स ज़ीरो होगी और ये लॉ जो है वो पूरी पूरी तरह से एप्लीकेबल है, ठीक है। तो नेट फोर्स ज़ीरो होगी तो बॉडी constant स्पीड से मूव करेगी। अगर यहाँ फ्रिक्शन फोर्स नहीं होती फिर बच्चों constant स्पीड नहीं रहेगी, फिर पता ही है कि फोर्स लगाओगे तो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, बट यहाँ पे अपोजिट फोर्स थी इसलिए नेट फोर्स ज़ीरो है। तो this is Newton second law of motion. Third law जो है that is called law of action and reaction. तीसरा law, law of action and reaction. इस केस में हमारे पास दो डिफरेंट बॉडीज होती हैं जिन पे ये एक्शन और रिएक्शन की फोर्सेस लगती हैं, सिंगल बॉडी नहीं होती। जैसे ये ब्लॉक था ना, ब्लॉक के ऊपर ही लग रही थी फ्रिक्शन, ब्लॉक के ऊपर ही लग रही थी ये वाली फोर्स। तो उस केस में ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर रही थी, इसलिए यहाँ पे लिख सकते हैं कि एफ नेट जीरो है। बट इस केस में ऐसा नहीं होता, इस केस में एक्शन एक बॉडी पे लगती है तो रिएक्शन दूसरी पे लगती है। इसी केस को थोड़ा एक्सटेंड करके मैं बता रहा हूँ। यही हमारा वही टेबल है जैसे आपके सामने पड़ा हुआ है, ऊपर मैंने जैसे बनाया, और सेम वैसे ही हमारे पास ब्लॉक है, सेम वैसे ही हमारे पास ब्लॉक है। अब चलिए ठीक है, फोर्स एफ लगा दी, फ्रिक्शन फोर्स भी आ गई, that is correct, ठीक है। बट और भी दो फोर्सेस हैं जो इस ब्लॉक पे लग रही हैं, ठीक है। देखिए ध्यान से देखिए, एक तो ये block under the effect of gravity पड़ा हुआ है। अब अगर कोई चीज़ under the effect of gravity है ना, चाहे वो टेबल पे पड़ा है, चाहे वो हवा में लटका हुआ है, चाहे वो धागे से बाँध रखा है या आपने वैसे ही छोड़ दिया इसको, फ्री फॉल करवा दो, हर केस में डाउनवर्ड फोर्स एमजी लगनी ही लगनी है। ये सिर्फ तब नहीं लगती जब बॉडी हाइट पे होती है। अगर बॉडी ग्राउंड पर भी पड़ी हुई है, जैसे ज़मीन पर आपने कोई चीज़ रखी हुई है, उस पर भी एमजी फोर्स लग रही है, टेबल पे कोई चीज़ पड़ी है उस पर भी एमजी लग रही है, किसी हाइट से कोई चीज़ नीचे गिर रही है तब भी एमजी फोर्स लग रही है, क्योंकि ये जो फोर्स होती है this is due to gravity, it acts on the body due to gravity. और जब तक ये बॉडी ग्रेविटेशनल फील्ड में है ये फोर्स लगेगी ही लगेगी, क्योंकि जी जो है उसके ऊपर फोर्स लगाएगा। G is acceleration, it is a natural acceleration, acceleration due to gravity, earth के कारण जो एक्सेलरेशन है वो है ये, अर्थ के मास के कारण, और इसके ऊपर फोर्स लगेगी लगेगी, ठीक है। तो इस ब्लॉक पे अगर इसका मास एम है तो एम जी तो लगेगा ही लगेगा, ठीक है, नंबर वन। अब दूसरी फोर्स इस ब्लॉक पे और लग रही है, वो लग रही है इस टेबल की रिएक्शन फोर्स। अब ध्यान से समझना इस कॉन्सेप्ट को। अभी मैं जो बनाने जा रहा हूं इस ब्लॉक के ऊपर फोर्स, मैं यहां नीचे से बना रहा हूं like this, this is the reaction force, this is the force due to table reaction, reaction force due to table on the block.
और ये आपने प्लस वन में पढ़ा हुआ है कि इसको नॉर्मल रिएक्शन बोलते हैं। नॉर्मल मतलब perpendicular to the point of contact, ठीक है। चलिए, तो ये रिएक्शन फोर्स है। अब इस ब्लॉक के ऊपर कौन-कौन सी दो फोर्सेस लग रही हैं, अगर आप ध्यान से देखो इस ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे, प्लस वन में थोड़ा सा आपको करवाई जाती है चीजें। एक तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में एमजी लग रहा है, दूसरा इस ब्लॉक के ऊपर आर लग रहा है, और ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे के बराबर हैं, ये दोनों एक ही ऑब्जेक्ट पे लग रही हैं, ये एक्शन रिएक्शन नहीं हुई, ठीक है, ये these are not action reaction forces, वो अलग है, मैं बता रहा हूँ अभी आपको। ये एक सिंगल ऑब्जेक्ट पे लग रही है, दोनों अपोजिट हैं और बराबर हैं, इसीलिए तो ये ब्लॉक स्टेशनरी है, तभी तो ये मूव नहीं कर रहा। अगर मान लो इसमें से कोई एक फोर्स बड़ी होती, रिएक्शन फोर्स बड़ी होती या एमजी बड़ा होता, तो ब्लॉक उस डायरेक्शन में मूव करता, बट टेबल के ऊपर पड़ा है तो स्टेशनरी पड़ा है, इसका मतलब ब्लॉक मूव नहीं कर रहा, तो दोनों फोर्सेस का सम जो है दैट इज जीरो। अब अगर आप टेबल को देखो, टेबल के ऊपर एक फोर्स लग रही है mg, this mg is on block also, but क्योंकि आपने ब्लॉक को टेबल पे रख दिया हुआ है इसलिए mg फोर्स टेबल पर भी लग रही है, और इसलिए टेबल mg के बराबर नॉर्मल रिएक्शन ब्लॉक पे लगा रहा है। जो टेबल है वो mg के कारण, वे इसके वेट के कारण नॉर्मल रिएक्शन ब्लॉक पे लगा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूं कि व्हाट इज एक्शन फोर्स, तो यहाँ पर एक्शन फोर्स हो गई, action is the weight of block, ध्यान से देखना, weight of block on table, this is action, table पे हम एक्शन लगा रहे हैं। और रिएक्शन क्या हुआ फिर, reaction is normal reaction of table on the block. अब यहाँ पे देखिए दोनों ऑब्जेक्ट डिफरेंट है, एक्शन टेबल पे हो रहा है और रिएक्शन ब्लॉक पे हो रहा है। सेम वही एग्जांपल आप इस तरह से भी ले सकते हो, जैसे मान लो ये एक वॉल है, इस वॉल को आप यहाँ पे खड़े हो और आप पुश करने की कोशिश कर रहे हो, इसको धक्का मार रहे हो आप, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक्शन लगा रहे हो वॉल पे और वॉल आप पे रिएक्शन लगा रही है। देखो दीवार तो वहां से हिलेगी नहीं, लेकिन जितनी ही फोर्स आप लगाओगे उतनी ही फोर्स आप पे लगेगी और आप पीछे की तरफ आ जाओगे। तो ये एक्शन रिएक्शन है। तो action reaction force always acts on different objects. अब ये तो हो गया जी कॉन्टैक्ट फोर्स के केस में, लेकिन हमारे पास दो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस भी हैं। नॉन कॉन्टैक्ट मतलब बॉडी चाहे कॉन्टैक्ट में है चाहे नहीं है तब भी लगती है। वैसे gravitational force non contact force है, लेकिन जो आर है that is a contact force. ये तभी लगती है जब कोई बॉडी किसी के साथ, किसी ऑब्जेक्ट के साथ कॉन्टैक्ट में आती है। तो नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस जितनी भी हैं हमारे पास, जो बिना कॉन्टैक्ट के भी लग जाती हैं, उनको नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस बोलते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ग्रेविटेशन, दो मासेज है आपके पास एम वन एम टू, ठीक है, separated by small distance R, तो ये तो आपने पढ़ा हुआ है लॉ। एम वन पे जो फोर्स लगती है वो इस डायरेक्शन में लगेगी, this is called F one two vector, और एम टू पे जो लगेगी वो इस डायरेक्शन में, ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगी, एफ टू वन वेक्टर। अब दोनों का मैग्नीट्यूड तो इसी फॉर्मूले फॉर्मूले से आता है, एफ टू वन या एफ वन टू का जो मैग्नीट्यूड है ना वो तो इसी फॉर्मूले से आता है, G M one M two by R square से, बट डायरेक्शन ऑपोजिट है, एफ वन टू की डायरेक्शन इधर है और एफ टू वन की इधर है, हमेशा ऑपोजिट रहेगी। तो इस केस में वही राइट Action and reaction are equal and opposite. These two forces always act on different objects. इसका ध्यान रखना है, कभी भी सेम ऑब्जेक्ट्स पे नहीं लगते, ठीक है। ओके, अब चलते हैं आगे। ये तो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट पता ही आपको, to every action there is equal and opposite reaction. अब देखते हैं इसको और कैसे लिख सकते हैं, इस लॉ को डिफरेंट फॉर्म्स देखते हैं इसकी। देखिए हमने लिखा F one two is equal to minus of F two one, ऐसे हमने लिख लिया, ठीक है। अब हम एफ वन टू को यहाँ पे ओपन करते हैं, rate of change of momentum की फॉर्म में लिखते हैं, तो ये बनेगा D P one by D T is equal to D P two by D T, ठीक है। यहाँ पी वन पी टू क्या है? P one is momentum of body one, linear momentum of body one, और पी टू क्या हुआ? पी टू हुआ दूसरी बॉडी का लीनियर momentum, क्योंकि ये एफ टू वन का मतलब है force on second due to first, तो जिस पे फोर्स लगती है उसका momentum चेंज होता है। P two is the momentum of body two, ठीक है जी, ये हो गया। अब इसको और हम अच्छे से लिख सकते हैं, मास constant है अगर, तो it can be written as d V one by d T is equal to M. अब let us suppose masses are also different, d P two की जगह यहाँ we to आ जाएगा बाई डी टी, ये इक्वेशन बन गई। अब this is this is mass times acceleration is equal to with negative sign M two A two, तो ये हमारे पास एक इक्वेशन बन गई है, ठीक है। अब इसका मतलब है कि अगर हम एक्सेलरेशंस को देखें, चलो नेगेटिव साइन तो हमें डायरेक्शन बता रहा है कि अगर ए वन एक्सेलरेशन इस तरफ है पहली बॉडी का, तो दूसरी बॉडी का acceleration A two opposite direction में होगा। माइनस साइन तो सिर्फ ये बता रहा है क्योंकि ये दोनों वेक्टर्स हैं तो डायरेक्शन के बारे में बता रहा है कि ये दोनों acceleration A one A two opposite direction में है। अगर मैग्नीट्यूड ले ले तो आप ऐसे लिख सकते हो M one A one is equal to M two A two. तो यहाँ से पता चलता है कि ए वन बाई ए टू की ratio M two by M one की रेशो के बराबर है। तो ये तो रिजल्ट पहले से ही हमारे पास है, ठीक है। ये रिजल्ट देखिए कहाँ से आया, ये रिजल्ट सीधा थर्ड लॉ से आ गया हमारे पास। क्या बता रहा है ये रिजल्ट? ये बता रहा है कि जिस बॉडी का मास ज्यादा होगा उसका एक्सेलरेशन कम होगा। Mass and acceleration are inversely proportional, ठीक है, वैसे भी हमें पता है। तो एक्शन एंड रिएक्शन में ये हुआ कि मान लो ये एम वन बॉडी है, ये एम टू बॉडी है। अब मैग्नीट्यूड की बात करने वाले हैं, ठीक है। अगर फर्स्ट बॉडी का मास दूसरी बॉडी के मास से कम है, फोर्स तो दोनों पे बराबर लग रही है, वो मैंने पहले ही बता दिया, magnitude of the force is equal, force बराबर लग रही है। अगर मास हैवी है तो एक्सेलरेशन कम प्रोड्यूस होगा, तो उसका एक्सेलरेशन लेस होगा as compare to the acceleration of second body. जो लाइटर बॉडी है उसका ज्यादा एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है, और यही हमारे पास अर्थ के केस में होता है। जैसे ये हमारी अर्थ है ना, ये हमारी अर्थ है, काफी बड़ी है अर्थ हमारी, सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर्स इसकी रेडियस है, है ना, काफी बड़ी है, मास भी बहुत ज्यादा है। तो अगर आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, एक बॉल है छोटी सी किसी हाइट एच पे, इसका सेंटर से डिस्टेंस स्मॉल आर ले लेते हैं, छोटी सी बॉल है, इसका मास स्मॉल एम है, इसका कैपिटल एम है। अब जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ना, दोनों पे लग रही है, ये सिर्फ इस बॉल पे नहीं लग रही, एक्शन और रिएक्शन दोनों चीजें हैं, इस पे भी लग रही है। इसको एफ टू वन बोल देते हैं या सिंपली बोल देते हैं force on mass small M, और बड़े एम पे भी लग रही है ऊपर की तरफ, force of mass capital M, ये इस पे लग रही है, ठीक है। अब दोनों का मैग्नीट्यूड बराबर है। आप सोचो कि आप सेम फोर्स के साथ एक ट्रक को खींच रहे हो और सेम फोर्स के साथ एक साइकिल को खींच रहे हो, ये एग्जाम्पल है यहाँ पे, ठीक है। तो ट्रक ऑब्वियसली नहीं मूव करवा पाओगे या उसमें एक्सेलरेशन कम प्रोड्यूस करवा पाओगे, ट्रक बहुत हैवी है, तो वो अर्थ है हमारी, तो अर्थ में भी एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है, but that is very very small, क्योंकि उसका मास बहुत ज्यादा है as compare to the mass of ball, और बॉल पे भी उतनी ही फोर्स लग रही है, लेकिन वो काफी लाइट है तो उसमें ज्यादा एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है और वो अर्थ की तरफ खींची चली जाती है। हमें ऐसा लगता है कि बॉल पे फोर्स लग रही है, बट ऐसा नहीं है। अगर आप किसी छोटे से ऑब्जेक्ट को, मान लो आपके सामने एक पेन पड़ा है, आप उस पेन को किसी हाइट पर ऐसे पकड़ के रख रहे हो, तो पेन भी अर्थ को अपनी तरफ खींच रहा है, उस पर भी फोर्स लग रही है, बट जैसे ही आप पेन को छोड़ते हो अर्थ नहीं आती पेन के पास, क्योंकि अर्थ बहुत बड़ी है, उसका मास बहुत ज्यादा है, एक्सेलरेशन बहुत कम प्रोड्यूस होगा, बट वो जो पेन है वो अर्थ के पास चला जाता है। वो यही एग्जाम्पल है हमारे पास, दोनों मैग्नीट्यूड्स बराबर है। मतलब एग्जाम्पल के तौर पे अगर ये हंड्रेड न्यूटन है तो इस पर भी जो फोर्स लग रही है हंड्रेड न्यूटन ही लगेगी। फिर एक ट्रक को सौ न्यूटन से खींच रहे हो, ये ट्रक है, और एक साइकिल को खींच रहे हो तो ऑब्वियसली साइकिल मूव करेगा। <clears throat> ये एक्शन और रिएक्शन की लॉ की कॉन्सिक्वेंस है। This is a consequence of third law of, consequence का मतलब होता है रिजल्ट। तो these are laws of motion, ठीक है, लॉज ऑफ मोशन है। अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि हम इनको यूज कैसे करते हैं। <coughs> न्यूटन्स लॉ पे बात हो रही है ना, तो ये तो पता ही होना चाहिए कि हम किसी भी बॉडी का मोशन जब स्टडी करते हैं तो हम लॉज को यूज कैसे करते हैं, है ना। देखो बहुत इजी चीज है, ध्यान से देखो। अगर आपके पास कोई एक ऑब्जेक्ट है जिस पे कुछ फोर्स लग रही है एफ, फोर्स हमें पता होती है, in most of the experimental situations force हमें पहले से ही पता होती है, उसका मास भी हमें पहले से ही पता होता है, तो हम ए फाइंड कर लेते हैं एफ बाई एम करके। This is the first step. अब नेट फोर्स फाइंड कैसे करनी है? नेट फोर्स फाइंड करने के लिए बहुत सारे मेथड्स हैं। अगर मान लो ये पुली सिस्टम है, आपने प्लस वन में पढ़ा हुआ है, इसका मास एम वन है, इसका मास एम टू है, तो आपको क्या चाहिए कि इस सिस्टम पर नेट फोर्स कितनी लग रही है ना। तो आप क्या करते थे, इधर आप ऐसे एम टू जी बनाते थे, ऑपोजिट डायरेक्शन में टेंशन, एक यहाँ टेंशन, फिर यहाँ टेंशन, ये रिएक्शन फोर्सेस हैं सारी टेंशन की, और लास्ट में फिर एम वन जी बनता था। तो आप क्या बोलते थे कि लेट अस सपोज ये वाला मास बड़ा है तो एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में होगा, तो नेट फोर्स यहाँ तो वैसे ही देखने से पता चल रही है मुझे नेट फोर्स क्या होगी, ठीक है। बट अगर आप इक्वेशन लिखना सीखना चाहते हो वो भी मैं एक मिनट में सिखा देता हूँ। इक्वेशन कैसे लिखी जाती है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ऐसे लिखा जाता है net force on M two, net force on M two क्या होगा, एम टू इंटू ए।
Mass times acceleration is always the net force. जो भी उस सिस्टम का एक्सेलरेशन है इनटू मास कर दो, वो नेट फोर्स होती है उस ऑब्जेक्ट पे। Net force is always equal to forces in that direction, मतलब जिधर नेट फोर्स है उस डायरेक्शन में जितनी भी फोर्सेज है वो सब ऐड कर दो। यहाँ तो सिर्फ एम टू जी है, minus opposite force, minus T, T उसके ऑपोजिट है उसको माइनस कर दो। तो ये नेट फोर्स की सिंपल इक्वेशन है सिर्फ इस बॉडी के लिए। दूसरी के लिए लिखना है, अब अगर ये नीचे आ रही है तो फिर ये ऊपर जा रही होगी बॉडी। अब इस केस में नेट फोर्स बन जाएगी एम वन ए, और M one A is equal to tension minus opposite force, क्योंकि अब इस डायरेक्शन में टेंशन है ऊपर की तरफ, ए की तरफ, उसके ऑपोजिट एम वन जी है, तो एम वन जी को माइनस कर दिया। दोनों हम, दोनों को हम ऐड कर देते हैं इक्वेशंस को, तो इक्वेशन बन जाती है M one plus M two into A, और टी टी कट जाता है, और M two G minus M one G. तो यहाँ से हम एक्सेलरेशन लिख लेते होते हैं। तो अब एक्सेलरेशन तो बच्चों हम फाइंड कर सकते हैं इस मेथड से, फ्री बॉडी डायग्राम्स भी बना लेते हैं। अगर इस तरह से ब्लॉक पड़े हुए हैं तो उनको भी अगर हम खींचते हैं तो आप मान लो ये एफ फोर से आपने तीन ब्लॉक्स को खींचा, M one, M two, M three. This is second example, just to recall the things. तो अगर आप यहाँ एफ फोर्स लगा रहे हो इस पूरे सिस्टम पर, ट्रेन समझ लो इसको, ट्रेन के डब्बे हैं ये, तो इस पूरे सिस्टम में एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, और वो जो एक्सेलरेशन होगा उसको अगर आप लिखना चाहते हो तो फॉर्मूला वही होता है एफ नेट, कि नेट फोर्स सिस्टम पे कितनी लग रही है। अब यहाँ तो नेट फोर्स कैपिटल एफ ही लग रही है, वो मुझे पता ही है कि मैंने इसको खींचा ही कैपिटल एफ से है, तो डिवाइड बाय टोटल मास, ठीक है, acceleration is equal to force by mass, तो divide by total mass which is M one plus M two plus M three. तो इस तरह से हम एक्सेलरेशन किसी भी सिस्टम का फाइंड कर लेते हैं। तो एक्सेलरेशन जब आपके पास आ जाता है फिर हम चेक करते हैं, उसके बाद वही चेक कि क्या एक्सेलरेशन constant है, क्या वो टाइम के साथ चेंज हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। ये एक केस बन जाता है हमारा। अगर एक्सेलरेशन constant आ जाए तो उस केस में हमें पता चल जाता है कि ये यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है। और अगर एक्सेलरेशन टाइम पे डिपेंड करे, अगर सेकंड सिचुएशन में यहाँ लिख देता हूँ, अगर एक्सेलरेशन constant नहीं है, मतलब acceleration is function of time, वहाँ टाइम आ गया, ठीक है। मान लो ये force he with respect to time vary करवा रहे हो आप, तो अगर आप force with respect to time vary करवा रहे हो तो एक्सेलरेशन भी टाइम के साथ वेरी करेगा। अगर आप फोर्स टाइम के साथ वेरी करवा रहे हो तो उसका मतलब क्या हुआ कि फोर्स कुछ इस तरह से प्रॉब्लम में गिवन होगी, मतलब एग्जांपल मैं यहाँ लिख देता हूँ, फोर्स होगी फिर वो कुछ इस तरह की, let us suppose three T square minus two T, ये टाइम चल रहा है न्यूटन, मतलब वन सेकंड पे आप कैलकुलेट कर सकते हो, जीरो सेकंड पे जीरो है, वन सेकंड पे यहाँ वन पुट कर दो, टू सेकंड पे टू पुट कर दो, तो टाइम के साथ फोर्स वेरी कर रही है। फोर्स वेरी करेगी तो एक्सेलरेशन वेरी करेगा, एक्सेलरेशन फंक्शन ऑफ टाइम आ गया। तब आप कैसे सॉल्व करते हो, हम हमने हमने करना क्या है, हमें एक्चुअली मोशन को सॉल्व करना है, मोशन को स्टडी करना है। अगर एक्सेलरेशन constant है तब भी, अगर एक्सेलरेशन नहीं constant तब भी। मोशन को स्टडी करने का मतलब मैंने बताया था कि हमें पोजीशन फाइंड करनी होती है ऑब्जेक्ट की, स्पीड वेलोसिटी फाइंड करनी होती है कि इस पर्टिकुलर टाइम पे वो कहाँ होगा, कि इतने टाइम में कितना डिस्प्लेसमेंट करेगा, इसकी वेलोसिटी फाइनल कितनी होगी, ये सब चीज़ें हमें देखनी होती है, है ना। ऑब्जेक्ट रुका तो कब रुका, इसकी वेलोसिटी जीरो कब हुई, ये सब चीज़ें हम फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। ओके, अगर constant है तो सीधा सा हमारा सोल्यूशन है जो प्लस वन में पढ़ते हो तुम सब लोग, ये सब कुछ प्लस वन में पढ़ा हुआ है, जस्ट रिकॉलिंग है कि mechanics पढ़ रहे हो ना और physics ऑनर्स के स्टूडेंट्स हो, तो ये आपके दिमाग में एक चार्ट होना चाहिए कि इस तरह से हम mechanics की, न्यूटोनियन mechanics की हेल्प से प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। तो इसमें फिर हमारे पास इक्वेशंस आ जाती हैं। अगर स्ट्रेट लाइन मोशन है तो आप सीधा लिख देते हो s is equal to U T plus half A T square लगा दो जी, टाइम पुट करो, इनिशियल वेलोसिटी पुट करो, डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। V square minus U square two A S कर दो, यहाँ पे एक्सेलरेशन जो भी यहाँ से आया आपके पास सॉल्व करके प्रॉब्लम को, वो एक्सेलरेशन पुट करो, स्पीड पुट करो, इनिशियल फाइनल वाली पुट निकल आएगी वहाँ से, ठीक है। और अगर फाइनल भी है आपके पास, इनिशियल भी है, तो आप एक्सेलरेशन पुट करके डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो। और अगर आप फाइनल वेलोसिटी निकालना चाहते हो तो v is equal to U plus A T लगा दो। चार सेकंड पे कितनी वेलोसिटी है, पाँच सेकंड पे कितनी वेलोसिटी, एक्सेलरेशन यहाँ से जो भी आंसर आया उसको यहाँ पुट करो। यहाँ से आंसर कैसे आएगा, देखो प्रॉब्लम में, एक रियल लाइफ प्रॉब्लम में मासेस गिवन होते हैं, जैसे ये फाइव के जी, ये टू के जी, यहाँ फाइव पुट किया, यहाँ टू पुट किया, सॉल्व किया, एक constant वैल्यू आ जाएगी, constant वैल्यू आ जाएगी, तो ये इक्वेशंस आपकी हेल्प करेंगे। स्ट्रेट लाइन मोशन में ऐसे लिख लेते हैं, मोशन इन प्लेन में दो तरह से लिख लेते हैं वेक्टर फॉर्म में, एक्स कोऑर्डिनेट की इक्वेशंस अलग से लिख लेते हैं, वाई कोऑर्डिनेट्स की इक्वेशन अलग से लिख लेते हैं, और फिर उनको सॉल्व करके फाइनली वेक्टर फॉर्म में आंसर कर देते हैं। बट अगर एक्सेलरेशन टाइम पे डिपेंड करेगा तो फिर क्या होगा, फिर आप वेलोसिटी निकालना चाहते हो ना, तो ये करते हैं, एक्सेलरेशन को इंटीग्रेट करके हमारे पास वेलोसिटी आ जाती है। ये भी आपने प्लस वन में किया हुआ है। फिर आपको वेलोसिटी आ जाएगी as a function of time, फिर आपने पोजीशन निकालनी है तो फिर आप वेलोसिटी को इंटीग्रेट करते हो, तो आपको पता चल जाता है कि भाई वो ऑब्जेक्ट, अ, इतने टाइम बाद कितना डिस्प्लेसमेंट कवर कर लेगा। तो ये सब फंक्शन ऑफ टाइम है। तो इस तरह से इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन को यूज करके we can find velocity, we can find position of the particle. और अगर आपके पास मान लो acceleration is a function of position, then we can use this formula, acceleration is equal to v dv by dx। ये भी एक फॉर्मूला होता है, प्लस वन में किया हुआ हमने एक्सेलरेशन की वेलोसिटी के साथ रिलेशन। तो उस केस में फिर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं v dv is equal to a dx। इस तरह से इसको इंटीग्रेट कर देते हैं दोनों तरफ, वहां से भी आपको वेलोसिटी मिल जाती है। एक्सेलरेशन को इंटीग्रेट करना है, but here acceleration is a function of position, मतलब फिर हम बताते हैं कि एक्सेलरेशन पोजीशन के साथ कैसे वेरी कर रहा है। उसमें फोर्स भी फंक्शन ऑफ पोजीशन दी होगी, एक्सेलरेशन भी फंक्शन ऑफ पोजीशन होगा, एक्स होगा यहाँ पे टी की जगह, इसका ये मतलब है। तो बस उसको इंटीग्रेट करके लिमिट्स वहां पुट करके हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। ये सब चीज़ें प्लस वन में बहुत सारी एग्जांपल्स तुम बच्चों ने करी होंगी, लेकिन एक दिमाग में फ्लो चार्ट बनना इंपॉर्टेंट है कि भाई इस तरीके से न्यूटोनियन mechanics की हेल्प से हम प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास Conservation laws भी आ जाते हैं, फिर इंपॉर्टेंट है। जब भी mechanics को हम स्टडी करते हैं, मोशन को स्टडी करते हैं, तो कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट लॉज होते हैं जो हमें प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में हेल्प करते हैं। ठीक है, जैसे आपने प्लस वन क्लास में पढ़ा था Newton's laws of motion, तो Newton's of laws of motion में जो मेन काम होता था वो यही होता था कि एक्सेलरेशन फाइंड करो अलग अलग सिचुएशंस में। फिर उसके बाद काइनेमेटिक्स में आपने ये पढ़ा कि अगर एक्सेलरेशन पता है तो आप इन चीज़ों को में इन इक्वेशंस में यूज़ करके या इन इक्वेशन में यूज़ करके मोशन पैरामीटर निकाल सकते हो। बट ध्यान से देखें तो ये जितनी भी क्वांटिटीज हैं, कौन कौन सी, A, V, displacement, all these are vector quantities, है ना, these are vector quantities. और वेक्टर को हैंडल करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। वेक्टर्स में आपको डायरेक्शन का भी ध्यान देना पड़ेगा, फिर रिजल्टेंट फाइंड करना पड़ेगा, वो सब चीज़ें हम न्यूटन्स लॉ में करते हैं। बट और भी तरीका है प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का। सेम mechanics की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक और मेथड है, और वो मेथड है law of conservation of mechanical energy. सीधी एक इक्वेशन लिखी जाती है उसमें, law of conservation of mechanical energy, और आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। वो चीज़ आपने वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर में पढ़ी हुई है प्लस वन में, ठीक है, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा बताऊंगा। अब देखो, वो जो law of conservation of mechanical energy है ना, वो एक कंजर्वेशन लॉ है जो इस पूरे universe में हर जगह वैलिड है। इस तरह के और भी लॉज हैं, law of conservation of linear momentum है, law of conservation of angular momentum है, और हर एक लॉ जो है वो हमें प्रॉब्लम को सॉल्व करने में हमारी हेल्प करता है। तो अब वो कौन कौन से कंजर्वेशन लॉज हैं पहले वो पढ़ेंगे, ठीक है। कंजर्वेशन लॉज थोड़े से पढ़ा के फिर अब कंजर्वेशन लॉ से symmetries of space and time, space and time की सिमेट्री एक्चुअली कंजर्वेशन लॉ लेके आती है। कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं स्पेस और टाइम की, उन प्रॉपर्टीज के कारण ही ये जो कंजर्वेशन लॉज हैं वो वैलिड होते हैं। वो चीज़ अभी थोड़ी इन डेप्थ अभी हमने पढ़नी है, वो प्लस वन से थोड़ा सा हटके है। तो स्पेस एंड टाइम की थोड़ी बात कर लेते हैं, क्योंकि मैं कंजर्वेशन लॉज और symmetries of space and time की बात कर रहा हूँ। देखो, हम स्पेस में ना ऐसे तीन एक्सिस बना लेते हैं प्रॉब्लम को स्टडी करने के लिए। एक रेफरेंस पॉइंट मान लेते हैं कि इसके विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन है, इसके विद रिस्पेक्ट टू सब कुछ स्टडी करेंगे, पोजीशन ऑफ पार्टिकल भी इसके विद रिस्पेक्ट टू निकालेंगे, वेलोसिटी वेक्टर भी, एक्सेलरेशन भी, है ना। ओरिजिन को चेंज करने से वैल्यूज चेंज हो जाएंगी। अब जब आप मोशन को स्टडी करते हो ना, तो स्पेस इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप हमेशा किसी रेफरेंस पॉइंट के विद रिस्पेक्ट टू ही चीज़ों को मेजर कर सकते हो। अगर आपको बोला जाए <coughs> कि भाई अभी आप कहाँ पे बैठे हो, तो आप रेफरेंस बताओगे कि मैं अपने रूम पे चेयर पे बैठा हूँ, ठीक है। इसी तरह से अगर आपको बोला जाए कि ये पर्टिकुलर टेबल आपके रूम में कहाँ पे पड़ा हुआ है, तो आप एक रेफरेंस लोगे कि ये दीवार से तीन मीटर की दूरी पर है। तो हमेशा जो पोजीशन है, वेलोसिटी है, जितनी भी चीज़ें हैं, ऑल these terms ये सारी आर रिलेटिव।
रिलेटिव। तो इसलिए स्पेस को चूज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, फ्रेम्स ऑफ रेफरेंस को चूज करना बड़ा इंपॉर्टेंट है, inertial frame, non inertial frame. Okay, number two, motion study कर रहे हो ना, तो मोशन स्टडी करने में टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। इस फ्रेम के साथ हमेशा एक क्लॉक एसोसिएट होती है, वो क्लॉक चलती रहती है। हम जैसे मेजरमेंट स्टार्ट करते हैं t is equal to zero पे हम बोलते हैं कि पार्टिकल यहाँ पे था, तो t is equal to zero का मतलब है वहां से हमने मेजर करना शुरू किया उस टाइम के बाद। अब टाइम चली जा रहा है, चली जा रहा है, पार्टिकल मूविंग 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 मूविंग। तो यहाँ पे जब पार्टिकल पहुंच गया, तो यहाँ पे जब पार्टिकल पहुंच गया आपने नया पोजीशन वेक्टर बना दिया। अब यहाँ से जब आप डिस्प्लेसमेंट लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो, कोऑर्डिनेट्स हैं, डिस्प्लेसमेंट लिख सकते हो, बट वेलोसिटी फाइंड करने के लिए क्या चाहिए? वेलोसिटी फाइंड करने के लिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का टाइम इंटरवल चाहिए dt, कि कितने टाइम के बाद ये पार्टिकल यहाँ तक पहुंचा, इसलिए टाइम भी इंपॉर्टेंट है। तो स्पेस और टाइम ये दोनों चीज़ें मोशन की स्टडी में इकट्ठी चलती है, ये नहीं कि भाई टाइम अलग से चलेगा। तो तीन कोऑर्डिनेट्स की बजाय हर किसी पार्टिकल के चार कोऑर्डिनेट्स होते हैं। वो हम जब स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी पढ़ेंगे ना तो और डिटेल में पढ़ाऊंगा कि फोर, फोर कोऑर्डिनेट स्पेस कैसे हम बनाते हैं। तो अब ध्यान से सुनो कि तीन कोऑर्डिनेट्स तो आप पहले लिखते ही थे कि भाई यहाँ एक्स वन है, वाई वन है, जेड वन है, है ना, और यहाँ है मान लो x two, y two, z two, अगर आप कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में काम कर रहे हो तो। लेकिन इसके साथ साथ एक और कोऑर्डिनेट है टी, टाइम, यहाँ पर भी एक और कोऑर्डिनेट है टाइम, यहाँ टी वन है, यहाँ टी टू है। तो स्पेस और टाइम दोनों ही इकट्ठे चलेंगे। तो इस तरह से हम इन चीज़ों को जब भी मेजर करेंगे, स्पेस और टाइम इंपॉर्टेंट है, और स्पेस और टाइम की कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, वो उनको symmetry principles बोला जाता है, वो इंपॉर्टेंट है। अगर वो सिमेट्रीज वहाँ पर एग्जिस्ट ना करती तो जो Conservation laws हम यूज़ करते हैं, प्लस वन क्लास में आपने यूज़ किए, प्लस टू में भी शायद mechanics में, प्लस टू में mechanics नहीं होती, प्लस वन में ही होती है, वहाँ पे भी आपने यूज़ किया है, तो वो सारे लॉज अदरवाइज बनते ही नहीं। वो सारे लॉज बने इस वजह से है क्योंकि स्पेस और टाइम की कुछ प्रॉपर्टीज़ है, उन प्रॉपर्टीज़ को हम स्टडी करेंगे आने वाले एक दो लेक्चर्स में, और Conservation laws को स्टडी करेंगे।